तुमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको लाया हूँ कारगिल से करीब 200 किलोमेटर दूर जांसकार बैली में और जांसकार बैली में छोटा सा गाहों बसा हुआ है जिसको आज हम एक्सप्लोर करेंगे कर दो दो हुआ है। आज हम को बता है। मैं अपने एक पाई के साहत हुँ जो नाम दोड़ जी है और वो आज हमको बताएंगे कि यहाँ छोटी-छोटी चीजों का मतलब जो है वो हमको समझाएंगे और हम समझेंगे इसको इस पूरे गाउं को हम एक्स्प्लोर करेंगे आज तो चलिए सुरू करते हैं कि अच्छा तो दूर्जो जी जुले जी और आपका गाउं कौन सा है अच्छा जंगला कहा है यहां पर आप क्या करते हैं यहां पर वेटर सब्लाई करेंगे अच्छा वेटर सब्लाई करेंगे तो चलिए ठीक है आज मेरे साथ में दोर्जे भाई हैं और हम इस यह जो गाउं आप देख पा रहे हैं यह पिसू पिसू नाम का गाउं है जो जांसकार बैली में बसा हुआ है और आज हम इसको जो है एक्स्टोर करेंगे और दोर्जे जी हमको समझाएंगे तो सबसे पहले यहीं से सुरुवा इसका क्या मतलब रहता है इसमें हमारा पूजा होता है इसमें हमारा पूजा होता है अच्छा मतलब एक तरीके के मंत्र है मंत्र जो और बाकी जो दर्व मैं जो हुता है को इसमें मंत्र बार-बार जबते है号 इसमें महरीक अठार आ prueba करते हैं। वोय इसमें लिखा है इसमें में अच्छा करते हैं। चलो आगे चलते हैं और यहां पर आप देख पाएंगे यह कुछ अलग ही structure यहां पर देखने को मिलते हैं और खासकर यह जो आप structure देख रहे हैं यह लगबग हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा तो यह क्या चीज़ है जोले जी यह समय क्या होता है यह तो इसका भी वह परिक्रमा करते हैं यह जो दो कि आपको अच्छा इसमें कुछ खास होता है कि वह है इसको पूजा वजा करके इसको पूजा करके पूजा करता है तो मतलब एक तरीके से यह देव स्थान है मतलब कोई एस्वर का अंस इसमें रख दिया गया है और उसकी पूजा की जाती है एक जिए रेके प्चार मोजटे आचारू करते हैं जो अधे पनरो केता है जो किने खिरे होता है, इस पथर वे रखिते हैं यह विर श्हक्तागा है, प्राश कझे दूए यह टूर्म कोड़ा होest Two इता हम तो डिता है ये ऑदे बहुतка पुुर חवा होगाまあ, जी मिल्ट अजए, बम्हे फचान सतरड उबसा आए. पता ao Dust? ये वेज दो बहुत कुछ den आ पैसे वही परिक्रमा करता है तो से खुरति होजा से तो है तो इसे भी लिए पर हो यह शेWhy अार्माहनि तो फे पुच्आ शेसे इसका क्या मतलब है ये जो उपर जो किलर दिख रहा है ये जो पता का जो लगाई है इसका क्या मतलब है इसका उपर जो रहे है ये जो लगाई है ये के मतलब है अगाना है ये निए ने हमें निदी एक जिर का वैया है ये जो उन मतलब है कम गाई है ये इसका की आदा अधा डड़ाया है त यह क्या चीज होती है अच्छा यह हमें लब्दाक में हर जगह देखने को मिलता है यह जो पता कहां जो लहरा दी है अलग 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 रंगी इसका क्या मतलब है यह जो है हमकरे कर लगा कर लगा लगा जिसमें पोरलग लगाके इस में सब्सुने निकाल के इसको सब्सक है अपर लगा लगा में लिखा दूं की मंत्री पूरा मंत्री पूरा लिखा पूजा चलिए ठीक है चलिए आगे चलते हैं यहां पे आप जहां पे भी देखेंगे लगबग इस तरीके के आपको इस ट्रेक्चर देखने को मिल जाएंगे आप इस गाओं की खूबसूरती को देखिए यह पूरी जांसकार वैली के अंदर यह बसा हुआ गाओं है और दूर मॉनेस्ट्री वी हाँ जो दिख रहा है वो जंगला गाओं है और इधर यह कौन सा कुई पहले सा यह कि मॉनेस्ट्री है अच्छा जंग लगा मॉनेस्ट्री है यह अच्छा खूबसूरत व्यू है यह अच्छा एक और एहम चीज यहां पे जो हम लोगों को देखने को मिलती है वो हर जगह लगबक लगदाक में जहां पर भी बुदिष्ट कल्चर है इसको इसको अइसे घुमाते है इसका क्या मीनिंग होता है यह है इसमें का बाद में अच्छा नहीं है जी चाहत में बढिए、 माला में ठीकान हमाता। काग़ में लिआ हो साथ मीखिया कि लिदी के लिदी के आंदर नहीं हैThe only good Sheila ऑष्याती है ederी हमाला भीकान होथा के लिदी को माला पetrल भीके लिदने पर होईरा है मतलब एक तरीके से इसमें वाला फेरने जैसा है नगर इसको एक बार घुमा देंगे तो वह जाए और वह जो मिलता है वह एक बार घुमाने से वह जाता है व माने पद में हम लिखा है? व माने पद में हम लिखा है व बाहरु या को पर या के लिकन होने के लिखा है और मानिपद में हुम अच्छा जिसको ये एक हां ये जो मंत्र है ये बुद्धिष्ट कल्चर में वो या जो बुद्धिष्ट जो लोग होते हैं वो बहुत ही पवित्र एक मंत्र माना जाता है है ना कि अच्छा कि अच्छा कि कैसे हैं बढ़िया क्या नाम है आपका यहां के बारे मैं कुछ बताओगे आप आपके गाउं के बारे में कैसा लगता है यहां पर कैसा लगता है यहां नाम है ठीक लगता है कभी बाहर गये अदर कभी मेरे बोपाल या डیली यह कभी गया है ना है आधकर goinglaration किसी काम से Oh यहां के जो गर है वोन का इस्ट्रैक्चर भी आप बहुत अलग तरीके से देख पाएंगे और यहां की जो बनावट है वो एक अलग ही पहचान दिलाती है लगदाख को यहां पर कुछ बुजुर्ग बैठे हुए हैं हम उनसे बात करेंगे और यहां के बारे में कुछ समझने की कोशस करेंगे है और साय दिन को बहुत अच्छे से पता होता है क्योंकि यह बुजुर्ग जो होते हैं नोंने कापी अनुभब किया हुआ होता है जुले जनाब जुले जुले क्या हाल हैं बड़िया हो आप ठीक हैं यहां के बारे में आप बताओगे अच्छा सबसे पहले आप यह बता आपके उम्र कितनी है इनकी उम्र कितनी होगी इनकी उम्र कितनी होगी अच्छा यहां पर एक चीज मैंने देखी है कि जैसे अमकार गेल या फिर कहीं और जाते ना तो इस तरीके के घर बने होगे होते हैं जिसमें जैसे वर्फ को फिसलने का इक वो रहता है ना यहां पर मैं देख रहा हो किima पर कोई भी ऐसा ग़र नहीं है असा है इसकी क्या रिज़ने हा है इसको यहां गरफ कर चाट अच्छा बरफ जाद में आता है तो है ज्यादा दूर में श्यादा पहार की साथ में बनाएज चाट इसी बनाता है अच्छा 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 इनको जो है थोड़ा हिंदी बोलने में प्राउबलम है ना साइड समझ नहीं पा रहे हैं अच्छे से यहां आपको ऐसा लगता है कि कुछ कमी बगएरा ऐसा कुछ फील होता है कुछ कमी लगता है यहां पर पड़ाई बगेरा मैं या कुछ चलिए चलिए ठीक चलिए शुक्रिया इधर कहां है यह तो मकान अच्छा यहां पर यह पत्थर के बने हुए होते हैं यह की मकान जो है पत्थर के हैं की मिट्टी के हैं फील है यह उत्ततत है यह पत्थर में आगे लिए यहां से भी बने है यह तो मकान अच्छा अच्छा जिए में पुरा पत्थर के जिसके हैं यहां आगे थिए अच्छा अच्छा आपसा जिर। पर्णा अच्छाु ए यह जो मकान देख रहे हैं तो आप परान होगा ना यह तो कितना होगा इसकी तो गांदा 7-7 कितना पराना हो गाए अच्छा इसमें भी वही बना उगा है न वह अग्वन होगा ता यह जैसा अप देख पा रहे हूंगे यहां पर भी अच्छा यह रेड वाइट ब्लेक इसका क्या कुछ है मतलब इसको फुजा इसमें अंदर फुजा स्टाव होने के मतलब इसमें अलग अलग यह देवता टाइप ऐसा कुछ रहता हुआ यह उसका प्रतीग होता हो अच्छा तो यह इसका मतलब यह दोर्जे जी बता रहे हैं कि यह जो रैड और वाइट और यह जो स्लेटी कलर का एक आप जो देख वारे होगी तो इसमें अलग अलग ऐसा बोलने जैसे हिंदीज में जो होता है कि अलग अलग देपताओं को एक साथ रख दिया जाता है और यहां पर पूजा पाट शुरू कर दिया जाता है ऐसे यहां बुद्ष कल्सर में भी है और आप यह देखिए कितना कितना पुराना होगा यह लगो 17-80 साल पुराना यहां पर यह देखिए लकडी का भी काफी अच्छी से यूज करते हैं और यहां पर लकडी खराब नहीं होती है खरब नहीं होता है एक तरह खराब नहीं होता है दूसरा पहले जमने के खीकी दर्वाजा सब कुछ छोटा होता है आप इस देखिए यहां के इनको क्या बोलते है यहां लोकल लेंगेज में फिरू ठंपा फंपा शिपू के तो यह का बता है नहीं है यह बेडू फ अच्छा इस देखिए बड़ी ही एक अलग ही बाइब है इस गाहों में और यहां मैंने एक चीज भूत ही अनुकी देखी वह यह की जैसे प्लेन में हम कोर यह चिडिया को देख पाते हैं बड़े रेयर मैंने यह देखा और यहां पर अगर देख रहा होगा यहां पर भी चिडिया आपको देखने को मिल जाएंगी इनको देखके बड़ा अच्या पील हता है जिसको यहां इस सीजान आता से जब सीजान खत्म हो जाएगा यह उधर चला जाता पूरा उधर चला जाता है अच्छा लग रहा है इनको देखके ना मेरे दर भी काफी होती है ना यह देखो आज किल के टाइम पर यह कुछ आदुनिक तरीके के घर भी बने हुए है तरीका आदुनिक है लेकिन इस्टाइल जो है वह वह पुराना ही है यह बोर्वैल का पानी है कि इसीदा तो यह भी कैसे चलता है इतर इसे पूरो नीचे चाजमा से लाटा सब्सक्राइब पानी पिलाता है अच्छा कि यह सोलर सिस्टम से यह चलने वाला बोर्वैल है जब तक लाइट रहेगी तब तक यह चलेगा दूब रहेगा तब चला जाएगा जब चला जाएगा अच्छा अच्छा शुलर सिस्टम चलने गाए और यहां पर पहाड़ों से भी आता है पानी पानी आता है अच्छा उधर कहीं दूर शायद दिख रहा होगा और वहीं नाना से आता है दोस्तों यह है जैंसकार रिवर जो जैंसकार वैली में यह बह रही है और यह पिसू जो गाओं है इसके बिल्कुल साइट से बहती हुई जा रही है इसके बिल्कुल साइट और वह जो आप अथर जो पहाड देख रहे होंगे और यह जो नीचे आपको सोलर पैनल जो दिख रहा है यह पूरा सोर्स है जैंसकार बैली में जो बसा हुआ यह जो पिशू गाओं है उसका बिजली का और पास में यह जो पंप हाउस बना हुआ है यहीं से ही पूरे पानी सप्लाई होता है और में वहला जाकर आपको पता हुँगा वहाइं चस्मा भी है जो बह upfront जा घीए पहाडों सेरी कुछ प्रॉम्षों से पानी अंडर ग्रायएऑ और यहां एक उसकी स्वप्ने अपनोग पैना हुआ है और बहां से पूरे पिशु गाउं को पानी की सप्लाई होती है